Mutual fund से रिलेटेड कंप्लीट solution चाहिए तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। कौन सा Mutual fund आपके Portfolio के लिए बेहतर होगा, कौन से Mutual fund को आप अपने Portfolio से बाहर का रास्ता दिखाओ, Portfolio का डिजाइन और एलोकेशन कैसा होना चाहिए, किस Mutual fund में हम कितना पैसा लगाएं, Investment planning, financial planning और Retirement Planning को लेकर कोई भी क्वेरी हो तो आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। जी हाँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके पूरा डिटेल चेक करें और डिटेल के बेसिस पे WhatsApp number के थ्रू आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। चलिए वीडियो का विश्लेषण स्टार्ट करते हैं। बहुत सारे इन्वेस्टर हैं जो यही क्वेरी जनरेट कर रहे हैं, क्या IT के स्टॉक्स में और ज़्यादा गिरावट देखने को मिल सकता है, क्या हम यहाँ पे खरीदारी करें या ना करें, क्या हम जो भी Mutual fund में बने हुए हैं IT sector के Mutual fund में, क्या यहाँ पे ऐसे Mutual fund को फोकस करें, क्या हम ऐसे Mutual fund को Hold करके रखें या फिर क्या स्टेप होना चाहिए। आज के वीडियो में मैं पूरा यहाँ पे एनालिसिस कवर करूँगा। देखो, जो आज मैं आपके सामने पॉइंट्स रखूँगा वो पूरा टेक्निकल एनालिसिस के बेसिस पे होगा और उसके बेसिस पे मैं आपके सामने यहाँ पे रिसर्च रखूँगा। देखो, अगर देखा जाए तो कई ऐसे स्टॉक्स हैं जो अपने हाई पॉइंट से 30 से 40% टूट चुके हैं। कई ऐसे स्टॉक्स हैं जिनका गिरावट 45% के करीब भी हो चुका है। अब ऐसे में इन्वेस्टर यहाँ पे जानना चाहते हैं क्या स्टॉक्स में और गिरावट हो सकता है कि नहीं। देखो, मैं आपके सामने कुछ यहाँ पे डाटा रखने वाला हूँ। आज के वीडियो में हम निफ्टी 50 के जो IT stocks हैं उस पे ही फोकस करेंगे। सबसे पहले हम समझते हैं कि क्या ऐसे स्टॉक का प्राइस सस्ता हुआ है या महंगा। अब प्राइस सस्ता हुआ है या महंगा हुआ है हम कैसे समझ सकते हैं? देखो, हम RSI के थ्रू समझ सकते हैं कि अब हमें ऐसे स्टॉक्स में इंटर करना चाहिए। जब RSI का लाइन 30 के नीचे आपको देखने को मिले, it means कि स्टॉक का प्राइस वहां पे सस्ता हो गया है। जब RSI का लाइन आपको यहां पे 60 के ऊपर देखने को मिले, it means कि वैसे स्टॉक्स का प्राइस काफ़ी महंगा हो गया है। तो ऐसे में हम देखते हैं जो निफ्टी 50 के IT stocks हैं उसका RSI अभी क्या है। देखो, अगर आप देख सकते हो, अगर यहाँ पे TCS की बात करें तो TCS का RSI जो अभी करंट देखने को मिल रहा है 31 से 32 के करीब में। वहीं पे अगर मैं इन्फोसिस की बात करूं तो इन्फोसिस का RSI जो है वो 32 के ऊपर देखने को मिल रहा है। वहीं पे अगर मैं HCL technology की बात करूं, RSI है वो 34 के ऊपर देखने को मिल रहा है। वहीं पे विप्रो का जो RSI है वो 37 से 38 के बीच में है। और वहीं पे टेक महिंद्रा की बात करें तो यहाँ पे जो RSI है वो 41 से 42 के करीब में है। इससे ये तो अंदाज़ा चल गया कि स्टॉक्स का जो प्राइस है वो काफ़ी महंगा नहीं है। जी हाँ, काफ़ी महंगा नहीं है, लेकिन अब हम जानेंगे वन बाय वन कि क्या स्टॉक्स के प्राइस में काफ़ी ज़्यादा गिरावट हो सकता है कि नहीं। तो चलिए हम यहाँ पे MACD indicator के थ्रू समझेंगे कि क्या अभी ऐसे स्टॉक्स में और गिरावट हो सकता है कि नहीं।
सबसे पहले अगर मैं यहाँ पे TCS की बात करूँ तो आप TCS का ये चार्ट देख सकते हो। मैंने MACD के हेल्प के थ्रू यहाँ पे कुछ दिखाने का कोशिश किया है। यहाँ पे अगर आप नंबर 1 के एरो को देखोगे, जहाँ पे MACD का लाइन जो ब्लू लाइन है रेड लाइन को क्रॉस करके नीचे की ओर मूव हो रहा है, और यहाँ पे आप देख सकते हो गिरावट और भी हो सकता है। जी हाँ, जब भी हम किसी स्टॉक का प्राइस MACD के थ्रू रिसर्च करते हैं, यहाँ पे अगर हम देखें, अगर रेड लाइन को क्रॉस करके ब्लू लाइन ऊपर की ओर मूव होता तो वहाँ से हम कह सकते हैं कि स्टॉक के प्राइस में ऊपर की ओर मूवमेंट हो सकता है। लेकिन यहाँ पे नीचे की ओर मूव हो रहा है तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि ऐसे स्टॉक्स में अभी और गिरावट देखने को मिल सकता है। जहाँ पे मैंने सेकंड मेंशन किया है वहाँ अगर आप देखोगे तो वॉल्यूम भी आपको देखने को मिलेगा। एग्जैक्टली यहाँ पे सेलिंग का काफ़ी दबाव है, बिकवाली हो सकता है, तो ऐसे में इस स्टॉक का प्राइस और नीचे की ओर मूव कर सकता है। चलिए वहीं पे दूसरे स्टॉक्स की बात करते हैं। यहाँ पे मैं अगर इन्फोसिस की बात करूं, अगर इन्फोसिस का चार्ट देखूं तो सेम टू सेम आपको वही चार्ट देखने को मिल रहा है। यहाँ भी MACD का लाइन ये इंडिकेट कर रहा है कि गिरावट और भी हो सकता है, ऐसे स्टॉक्स के प्राइस में और नीचे का मूवमेंट देखने को मिल सकता है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे वॉल्यूम जो यहाँ पे सेलिंग का प्रेशर है वो आपको देखने को मिल रहा है, तो इस स्टॉक्स में भी अभी और गिरावट का स्कोप दिख रहा है। चलिए अगले स्टॉक्स की बात करूं, अगर मैं यहाँ पे विप्रो की बात करूं तो विप्रो का भी चार्ट आपको कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा। अगर मैं MACD का इंडिकेटर देखूं तो आप देख सकते हो जो ब्लू लाइन है रेड लाइन को टच किया है और नीचे की ओर मूव करने को तैयार है। यहाँ से इस स्टॉक्स में और गिरावट हो सकता है। तो ऐसे अगर आप हर स्टॉक्स में देखोगे तो आपको सेम टू सेम चार्ट देखने को मिलेगा। और वाकई में अगर मैं निफ्टी IT का यहाँ पे पूरा चार्ट देखूं कि निफ्टी IT का यहाँ पे क्या स्टेटस है, अगर मैं MACD के थ्रू यहाँ पे चेक करूं तो निफ्टी IT का भी आपको जो MACD का डाटा है सेम टू सेम देखने को मिल रहा है। It means कि पूरा IT sector में यहाँ पे अभी दबाव है, सेलिंग का प्रेशर है और IT index और नीचे की ओर गिर सकता है, जिसके चलते जो भी स्टॉक्स हैं उसमें भी गिरावट आपको देखने को मिल सकता है। देखो 2020 में जो गिरावट हुआ था, जी हाँ, मार्च और अप्रैल के महीने में, उस समय IT stocks में ऑलमोस्ट 30% का गिरावट था। जी हाँ, अपने हाई प्राइस से 30% का ऑन the average गिरावट देखने को मिल रहा था। अगर आज के डेट में देखें, हाई प्राइस से अगर अभी कंपेयर करें तो कई ऐसे स्टॉक्स हैं जो 30% के ऊपर टूट चुके हैं। लेकिन फिर भी अगर देखा जाए कई ऐसे स्टॉक्स हैं जो अपने इंटेंसिक वैल्यू के काफ़ी ऊपर ट्रेड कर रहे हैं। जी हाँ, जो वैल्यूएशन होना चाहिए उससे काफ़ी ऊपर ट्रेड कर रहे हैं, तो ऐसे में गिरावट और हो सकता है। चलो मैं आपके सामने कुछ यहाँ पे 20-25 साल का डाटा भी रखना चाहता हूँ। 1998 की बात करते हैं। 1998 अगस्त के बाद IT sector में काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिला। जैसे कि आप निफ्टी IT का ग्राफ देख सकते हो।
अगर चेंजेस की बात करें, 600 से लेके 700% का चेंजेस देखने को मिला सिर्फ 2 साल में। लेकिन ठीक 1.5 से 2 साल के बाद गिरावट देखने को मिला और 80% अपने हाई प्राइस से ये इंडेक्स टूट चुका था और फिर धीरे धीरे इंडेक्स में मूवमेंट देखने को मिला। वैसे ही आप अगर 2022 का यहाँ पे इंडेक्स देखोगे, निफ्टी IT का इंडेक्स देखोगे तो आपको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चेंजेस देखने को मिला है, लेकिन फिर एक बड़ा गिरावट देखने को मिला है और ऑलमोस्ट 30% के ऊपर तक का गिरावट हो गया है। ऐसे में अगर मैं आपको बताऊं, ये ग्राफ आपको ये संकेत देता है कि जब IT sector में काफ़ी वैल्यूएशन हाई हो जाता है तो एग्जैक्टली गिरावट देखने को मिलता है और सन 2000 में ये गिरावट देखने को मिला था, वही गिरावट वैसा ही आपको यहाँ पे 2022 में भी देखने को मिल रहा है। फिलहाल अगर मैं आपको बताऊं तो अभी वैल्यूएशन काफ़ी हाई है, यहाँ से गिरावट और भी हो सकता है। लेकिन इन्वेस्टर ये जानना चाहते हैं कि क्या हम यहाँ से खरीदारी करके चलें या फिर क्या डिसीजन लें। चलिए हम सबसे पहले ये समझेंगे कि आपका रिस्क कैपेसिटी कैसा है। चलिए हम यहाँ पे इन्वेस्टर को 3 पार्ट में डिवाइड करते हैं। अगर मैं रिस्क के अकॉर्डिंग बात करें तो एक यहाँ पे higher risk investor, it means कि जो अग्रेसिव इन्वेस्टर है, एक मॉडरेट इन्वेस्टर जो यहाँ पे मॉडरेट रिस्क ले सकते हैं, और एक ऐसे इन्वेस्टर जो काफ़ी कंजर्वेटिव होते हैं, it means कि काफ़ी लो रिस्क लेके साथ चल सकते हैं। एग्रेसिव इन्वेस्टर के लिए मैं यहाँ पे बताऊंगा कि ये सही समय है, आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, ऐसे स्टॉक्स को लॉन्ग टाइम के लिए फोकस कर सकते हो। अगर आप मॉडरेट, it means कि मीडियम रिस्क टेकर हो तो आप भी पार्टिसिपेट कर सकते हो, ऐसे स्टॉक्स को फोकस कर सकते हो, ऐसे Mutual fund को भी फोकस कर सकते हो। लेकिन अगर आप काफ़ी लो रिस्क इन्वेस्टर हो, it means कि कंजर्वेटिव रिस्क कैपेसिटी है, तो आप यहाँ पे और इंतजार करो। जी हाँ, और इंतजार करो। जब ऐसे स्टॉक्स का ISI 25 या 25 के नीचे ट्रेड करने लगे तो एग्जैक्टली उस समय आप इंटर कर सकते हो। एक स्ट्रैटेजी मैं और अगर आपके सामने रखूं, अगर आप इन सब चीज़ों को एनालिसिस नहीं कर सकते हो, रिसर्च नहीं कर सकते हो, तो SIP के थ्रू आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। ये सबसे अच्छा स्ट्रैटेजी है। अगर SIP के थ्रू अगर यहाँ से आप पार्टिसिपेट करते हो, एग्जैक्टली लॉन्ग टाइम में आपको अच्छा मुनाफा देखने को मिल सकता है। लेकिन आपको ये भी ध्यान रखना है कि इतना पैसा Invest नहीं करना है जिससे अगर कुछ नुकसान हो तो आपका पूरे पैसे पे काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव रिटर्न देखने को मिले। जी हाँ, जिसे हम एलोकेशन कहते हैं। एलोकेशन का पार्ट आपको समझना पड़ेगा। किसी भी एक सेक्टर पे फोकस करने से पहले आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि कितना परसेंट ऐसे सेक्टर को हम दें अपने पूरे बजट का। ये नहीं कि पूरे का पूरा बजट इसमें हम पार्क कर दिए, ये एक सही डिसीजन नहीं होगा। तो इस स्ट्रैटेजी के साथ आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट को कंटिन्यू कर सकते हो।
जी हाँ, देखो जो मैं आपके सामने एनालिसिस रखा हूँ ये एनालिसिस एक डाटा के अकॉर्डिंग है, हो सकता है कि डाटा चेंज भी हो जाए। जी हाँ, आने वाले 2 दिन, आने वाले 7 दिन में अगर मार्केट का मूवमेंट चेंज हुआ तो एग्जैक्टली ये डाटा चेंज भी हो सकता है। आपका क्या कहना है इस वीडियो को लेके कमेंट बॉक्स में जरूर आए। आने वाले टाइम में बहुत सारी वीडियो लेके आऊँगा। एक हम्बल रिक्वेस्ट, अभी तक चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, लाइक और शेयर तभी स्टार्ट करें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।